हेलो एब्रिवन, मैसेल्फ जग्दिस बाखहर, मिकेनिकल एंजिनेरिंग डिपार्टमेंट, डॉक्टर सुभास टेकनिकल केंपस, जुनागड इंडेस्ट्रियल एंजिनेरिंग सब्जेक्ट नी अंदर आपने वर्क स्टडी जोई रहा चिये आजे आपने लेक्चर नंबर 16 नी अंदर टाइम स्टडी नो अभ्यास करचू आम तो टाइम स्टडी छे आगड़ पन आपने थोड़ू बेजिक समझी गया चिये पन ए टाइम स्टडी माटे कितलाक बिजा महत्वना मुद्धा ओँ छे के जहनी चर्चा आपने आजे करिये टाइम स्टडी नीचे जणावेली परिस्थितियों मां करवी पड़े छे जे कई-कई सिचुएशन नी अंदर आपने टाइम स्टडी करवू जोहिए अथवा तो टाइम स्टडी करवा नी पाछडना कारणों सुम् तो ये आपने जोहिए एक पची एक जोब, प्रक्रिया अने पार्ट्स बिल्कुल नवाज होई अने अगाव तेनो टाइम स्टडी करवा थी जेकाई प्रोसेस थाई जेमाई इंप्रूमेंट लावी शका से एडले नविज जग्या अए नवाज पार्ट माटे नविज प्रक्रिया माटे नवाज जोब माटे टाइम स्टडी छे करी शकाई मө़ी अने कारिया पधती बदलाया होई त्यारें सपोज कोई इंडस्ट्री छे एना कोई vendor होए एटले के कोई वेपारी होए बीजी कोई कमपनी छे त्यां थी कोई raw material मंगावे छे हवे सपोज ए इंडस्ट्री साथे काईक एवो अन बनाव बनी जाई औने कदाच काईक विवाद था अथवा काई प्रोब्लेम छावे अने material छे अचानक त्यां थी बहंद करी अने कोई बीजी कमपनी मां थी मंगावानू थाई तो स्वभाविक छे के कदाच ए material नी quality मा अथवा तो येना जे पेरामीटर्स होई ये अनि अंदर फेरफारों मड़े तो आवा खेसमा पन टाइम स्टेडी करवू जोई है ACY जो कारिया पधती बदलावेली होई एटले के जेते प्रोड़क बनावानी जे सिस्टम होई सिस्टम मा फेरफार कहिरो अध्वा तो जे पद्धती छे कारिया जेने आपड़े मेथड कही है मेथड प्रोड़क्ट बनाव माटे नी मेथड तो एनी अंदर जो काई फिर फार करेलो होए तो एवा केस नी अंदर पन टाइम स्टेडी करवू जो ही है कामदार अने युनियन द्वारा कारिया समय माटे फरियाद करवा माँ आवी होई त्यारे यले जयरे वरकर छे ए फरियाद करे समय न लईने आम मेनेजरियल थडू थाई जे मेनेजमेंट साइड नू एक टोपिक के भई वरकर ने जयरे उलागतू होई के भई पोताना उपर बर्डन आवे छे औने जे वरकर नू युनियन होई एमना द्वारा जो फरियाद करवा माँ आवे के भई आ काम माटे आटलो समय चे ए प्रोपर न थी अथवा तो समय चे वधारे थतो होई ओछो थतो होई ए जे कैं होई है पन आरितनी जो फरियाद करवा मावे त्यारे टाइम स्टेडी करवू जोई है प्रक्रियामा कोई कारिय थी मट्रियल नो भरावो थता अन्य काम करवानी मुश्केली पड़ती होई त्यारे आ खुबज महत्वना मुद्धो छे बद्धाज मुद्धावनी उपर राखी शकाए हो अपने एक सब्द कदाज सांबडियो होँशे बोटल नेकिंग बोटल नेकिंग एटले बरावो यह जे सब्द वपरायो चे न बरावो जरे इंडस्ट्री नी अंदर एक प्रोडक्ट बनती होई तो एक प्रोडक्ट बनवा माटे घणा बदा ओपरेशान नो थताता होई घणी बदी मशीनरीज होई अथवा तो कोई एसेंबली लाइन होई सपोज कार बने चे अथवा तो बाहिक बने चे एवी कोई वस्तू एसेंबली थी बनती होई तो इना अलग-अलग वर्क स्टेशन चोई अने दरेक वर्क स्टेशन उपर एक एक करता वधार है रोव मट जरोरी होतू नथी तो जे वर्क स्टेशन उपर वधार है समय लागता होसे तियां स्वभाविक छे के जे प्रोडक छे अधूरी बनेली प्रोडक तो तो आवा केश नी अणदर नता रतान करवाम ओं स्ट्यान penso आवे तो अवन मँड़ प्रब्लेम छे, एनुँ सोल्यूशन चुन लावी शकाई, एक करता वधारे वक्स्टेशन बनावी शकाई, अथ्वा तो एक करता वधारे मानसो राखी शकाई, एवी रिते टुकमा कैपन उक्येल छे ए इंडेस्ट्रियल एंजिनियर होई, ए ले आवसे, त्यार पछी प्रोत्साहन, महेंताण, योजना शरू करवी होई, एले जे काई वरकर होई, एने कई रिते इंसंटिव आपू, अथ्वा तो एने कई रिते प्रमोशन आपू, आज यारे नकी करवानू होई, त्यारे पन टाइम स्टोडी छे करी शकाई, त्यार पछी आम जोए तो आनी अंदर ये मुद्धो पन लही शकाई, आपने कदाच सांभडेलू पन होई, कि कोई इंडेस्ट्री नी अंदर कोई वरकर छे, जेतली प्रोडक्त बनावे, एना उपर एने पगार चुक कवा मा आवे छे, एकले स्वभाविक छे, कि वरकर जेतली काम वधार कर से, अथ्व मार्केट छे, सूरत नी अंदर खुब मोटो आपने उकाई शकेग एक बिजनेस छे, डाइमंड नो, तो जनरली गणा बदा, गणी बदी डाइमंड इंडेस्ट्री नी अंदर आरिते ज वेजी सापवा मा आवे छे, चेटला डाइमंड छे, ए जे डाइमंड बनावनार व चकाई छे, गणा समय थी बंदर हेला मशीन नो, आउटपूट तपास वो होई, इंडेस्ट्री नी अंदर आवू बनतु होई चे, कोई इक्विप्मेंट अथवा तो ओक्जिलरी कोई मशीन होई, के जे नो उपियोग क्यारेक क्यारेक जथतो होई, तो आवा केस नी पन तेना माट टाइंग स्टडी करवू जो ही है, त्यार पछी मेथर स्टडी करता पहला जरूरी प्रात्मिक तपास करवी होई, कोई पन जगिया मेथर स्टडी करवी होई, आख्या आखी मेथर नो अभ्यास, पद्धती अभ्यास, तो एक करता पहला पन टाइंग स्टड वही शके तो एक काम करता होई है तो एक काम करती वक्ते बनने काम नी जरे सर्खामनी करवानी होई तो टाइम स्टडी जरूरी छे जोब के कारिया नों वधू पड़तो खर्च आउतो होई त्यारे बट ओबियस चे के कोईपण इंडस्ट्री माटे प्रोफिट एक सवथी महत्वननों एक भाग चे अनि एना माटे जामत बदू चालतू होई चे तो जे खर्च जो वधे तो प्रोफिट गटे तो जरे खर्च वधारे आउतो होई कोईपण जोब बनाव माटे अत्वा काम कर वपा चड़नों तो सवभाविक छे के टाइम स्टेडी करिये तो बदाज पेरामेटर ध्यान मा आउँजे तो एना अधारे खर्च जे घटाडी शाकाई छे मशीन के मानवनों आइडल समय वधी जतो होई त्यारे आपने मेन एन मशीन चाट जोयू आगड़ना लेक्चर्स नी अंदर त्यारे जोयू हतू के घणी वखत मेन काम करतो होई एकलो मशीन बंध होई घणी वखत मेन एकलो काम करतो होई मेन फ्री होई आइडल होई ने घ वर्कर ने प्रोपर ट्रेनिंग आपेली ना होई अथवा तो एने कई रिते काम करूए ख्यालज ना होई तो आवा संजोगों मा आउठतू होई छेके का तो मशीन नो समय बगड़तो होई का तो मानस नो समय बगड़तो होई अनी अंदर विजा साइकोलोजीकल पेरामेटर्स पन आवी शके कोई व्यक्ती छे एनने पोताने काम करवामा उच्छा हज नथी तो आवधा ही शके त्यार पछी ग्राहकों नी फरियाद आवती होई कोई पन प्रोड़क्त नी अंदर काई एरर आवती होई प्रोड़क्त नो रिजेक्षन दर वधी जतो होई त्यारे आ क्यारे बन चे जैरे प्रोड़क्त नी अंदर जे डिफेक्ट चे ए वध चे त्यारे प्रोड़क्त नी अंदर डिफेक्ट आवे डिफेक्ट आवे डिजेक्षन थवानू चे न rejection नो जे rate छे बत्तो होँ तो ये पाण एक waste छे आने ऐन लिदे पाण productivity छे खुंब जगटी शके छे तो ये जे rejection नो rate छे घटारवो होई अथवा तो येने maintain तोन्नाई पाण औचो गरवो होई तो time study करवो जोई ये सुधारेली कार्य पदती माटे नवा स्टांडर्ड टाइम सोधवा होई जे इंप्रूव कोई मेथर्ड इंप्लिमेंट करेली होई कोई प्रोडक्त माटे तो एना माटे नवा टाइम स्टांडर्ड टाइम छे जरूरी छे तो एना माटे पन time study छे करी शकाई छे अवे time study करवा माटेना steps, basic procedure of time study पेलू छे कारिय, कामदार औने तेनी आजुबाजुनी परिस्थिती नी मड़ी शके ते टली महीती मेडवीने नोंत वी अवे आ टाइम स्टेडी एक्चुल करवानी थाई तो सवती पेलू स्टेप जेछे ए पेला तो कई जगिया टाइम स्टेडी करवानू छे ए जथा से ए नकी थाई गया पची बिजु स्टेप छे आपने आम तो आगड जोयू मेथ स्टेडी ने अंदर एउज के बै रेकोड रेकोडिंग मतलब नोधनी करवी तो नोधनी शनी करवानी छे तो के कई हू काम छे कोण काम करें छे मतलब वर्कर कोण छे औने सुन सीच्यूएसन छे तेनी आजू-बाजुनी परिस्थिती शूँँ छे ए बदी माहिती छे जेटली मैक्सिममम मन एटली भेगी करवानी अने नोंधवानी छे बीजूस्ते कार्य पधति नुन वर्णन नोंधवू करणा करणा की रिते रही अलने ज मेठाड छे यह बने को टेने गटकों ुकरते ना भीभाजित करें एटले के जे वर्क एलिमेंट ने आपने वाद करी ये प्रमाणे येने अलग-अलग छुटा पड़वा कामने कार्य बधती असर कारक छे देनी खात्री करवा दरेक कार्य घटक ने तपासवा अने सेंपल साइज नकी करवी आ सेंपल साइज छे ने एटोपिक आगड आगवानों छे आपने सेंपल साइज अटले केटली वखत ओब्जर्वेशन करवू अत्यारे टुक मा आपने एटलू समझे केटली वखत कार्य बधती छे येने चकासवी अथवात येनी खात्री करवी ये केटली वखत करिये ने आज फ्रिक्वंसी छे एने आपणे सेंपल साइज कई शकिये कामदार ने धरेक कार्य घटक पूरू करवा केटलो समय लागे छे ते स्टोप वज थी मापी तेनों समय नुहधवो ये आपणे एलिमेंट नी वाद करिया छे एक्चुल माँ टाइम स्टडी चालू थायू मेजर्मेंट समय नुहापन और ये सेना थी करवानु छे तो के स्टोप वज थी करवानु छे निरिक्षण करनार ना प्रमाणित समय ना ख्याल प्रमाणे कामदार ने तेनी काम करवानी गती नुह तेज भगते रेटिंग आपू ये जे ओब्जर्वेशन करे छे जे आ स्टोप वद लए अने मापन करे छे ये ना आधार है जे काई स्टांडर्ड टाइम नकी थाए ए प्रमाणे जे वरकर छे एनी काम करवानी जे स्पीड छे एनू रेटिंग आपू रेटिंग नो कंसेप्प पन आगडे आपने डिटेल नी अंदर समझ वाना छे पन रेटिंग एटले आपने उकई शक्ये एक एक स्टांडर्ड टाइम होए तो एना करता जो ओछा समय मा कोई काम पूरू थतू होए तो एने स्वो करता वधार रेटिंग आपने आपी शक् मानो के कोई 10 मिनिट मा पूरू थाए एवु काम 8 मिनिट मा पूरू करे चे तो आपने उकई शक्या के एनो जे रेटिंग फेक्टर छे ए स्वो करता वधार रेचे केम के ओचा समय मा पूरू करेलू चे आन्थी उल्टू सपोज कोई 10 मिनिट नू काम चे एवे 12 मिनिट मा करे चे तो आपने उकई शक्या के जे नोर्मल स्पीड होवी जो एना करता आयनी स्पीड चे ए तीमी चे तो आ थायू आखु रेटिंग नू कंसेप्ट औने ए त्यारे जेने रेटिंग आपी देवा नू छे जे अब्जर्वर छे ए आपी देशे त्यार पछी अवलो कित सम्माई के जैने आपने ओब्जर्व टाइम कई आछी है नू बेजिक टाइम मा रुपा अंतर करवू एले ओब्जर्व टाइम अटले जे स्टोप वर्थी मापवा मा आवे छे ए औने एननू बेजिक टाइम मा रुपा अंतर करवू मतलब तो के एना एक्वेशन ने बद के वामा आवे चे बेजिक टाइम पर क्या अने केटला एलाउंस आपवा ते नक्की करवामा आवे चे एलाउंस इस पन आपणे डिटेल नी अंदर आगेड़ना लेक्चर मा समझवना छिए त्यारपची कारिय माटे ना प्रमाणीच समय नी गणतरी करवी एला छेले आवे स्टांडर्ड टाइम मित्रो आजे स्टांडर्ड टाइम बेजिक टाइम ओब्जर्व टाइम एलाउंस इस आबदा जे कंसेप्छन है खुबज इंपोर्टन छे अने आपणे आगड़ना लेक्चर नी अंदर समझवना छिए अल्टिमेटली प्रोसीजर नी अंदर फाइन नो स्टांडर्ड टाइम नकी करवा माँ टेज टाइम स्टडी नो अप्योग करवा माँ आवे छे अवे टाइम मेजरिंग मेथड्स आपने जे वाद केरी के बैस्टोपवस थी समय नू मापन करवानू छे तो ये बे रीते थाई छे एक कमुलाटिव टाइमिंग और एक प्लाइबेक टाइमिंग आपड़े आगर ना लेक्चर नी अंदर समझी गया च्यारे स्टोपवस नी वाद थती ती त्यारे कमुलेटिव और फ्लाइबेक टाइमिंग नो डिफरेंस जोई ले ये पेलू समझे कमुलेटिव टाइमिंग आ रीतमा कारिय चक्र ना पहला घ घटक नी शरुवात साथेज स्टोपवस स्टार्ट करवामा आवेचे अने छेलो घटक पूरो न थाई त्या सुधी चालू रखवामा आवेचे स्टोप वोच ने कारिया चक्र दरम्यान क्यारेक भंध करवामा आवती नथी दरेक कारिया घटक ना अंते स्टोप वोच नू रिडिंग लईने तेनी नोंध करी लेवामा आवे छे दरेक कार्य घटक ना अंत अने सरुवात ना स्टोप वोच ना रिडिंग नो तफावत गणी ने तेनो समय मेडवामा आवे छे तोले कम्यूलेटी वेटले जेटला पन कार्य घटक छे बधानो एक साथे समय गणवानी प्रोसेस अपने जोयू के बहिए जारे कोई काम चालू करवानू होए पेलो घटक होए त्यारे स्टोप वोच चालू करी दे अने जे काम छेलो घटक होए त्यां स्टोप वोच ने बंध करवानी होए तो जे stop watch छे ये आ दरम्यान जाखी working cycle छे ये दरम्यान बंद तो करवामा आउती नथी तो जे वच्चे ना जे element होई येनो time छे ये कभी रिते लेवामा आवे तो के दरेक कार्य घटक ना अंते stop watch नो reading छे ये लेवामा आवे अने ये नो दिलेवामा आवे दरेक जे कार्य घटक छे येना छेले अने शरू आतमा जे stop watch वच्चे नो डिफ्रेंस छे ये reading नो डिफ्रेंस छे येनो तफावत लेवामा आवे छे अने आरीते समय छे ये मेडवामा आवे छे एडले cumulative timing मेडवो ये आम तो खुब अगरी प्रोसेस छे कियमके एक element पूरो था येने तातकालीक आपणे reading नो दिये त्या बीजो element चालू थाई गयो होई छे अटले जहरे खुब नाना काम नी आपणे वाद करता होई तो नाना काम माटे ना जे work element छे येने measure करवा माटे आपणे cumulative timing नो उप्यो करी शक्ये नई कियमके एटलू सुक्सम टाइमिंग छे आपणे आपी शक्से नई त्यार पची बीजू छे flyback timing आरी ते समय मापती वेडा दरेक कार्य घटक ना अंते स्टोप वोच नो काटो सुन्य पर पाच्छोल आववा मा आवे छे एला हवे आईया separate एक एक वर्क एलिमेंट ने ज मेजर करवा मा आवे छे त्यार बाद तरत अज ए पची ना कार्य घटक नो समय सुन्य थी सरू करी मापवा मा आवे छे आथी स्टोप वोच नो दरेक रीडिंग जुदा जुदा कार्य घटक नो समय दर्स आवे छे दरेक कार्य घटकनी सरूआतमा स्टोप वोच नो कातो सुन्य पर पाच्छो लाववा मा आवे छे परन्तु आ रीथे कातो सुन्य पर लाववा छता स्टोप वोच नी मिकेनिजम ने बंद करवा मा आवती न थी एडले स्टोप वोज चालू जाशे पण जेव एक एलिमेंट पूरू थाई एडले ए फरी थी 0 थी 5 चालू थाशे एडले आपणने अलग-अलग बधाज कारिय घटक ना सेपरेट टाइमिंग मेजर करवा माटे नो समय पण मडशे अने कम्यूलेटिव होए तो एनी अंदर एरर आववा निशक्यता छे जारे फ्लाइबेक नी अंदर जे एरर छे एक खुबज ओच ही आवे छे बने ने अलग-अलग पेरामेटर उपर कंपेरिजन करिने बतावेलू छे कम्यूलेटिव जे एक वखत स्टोप ओच चालू करिया बाद वर्क साइकल पूरी थया पहला बंद करवा माँ आवती न थी मेलब चालू कही तो आखु काम पूरू थाई त्यारे ज्टोप ओच चे बंद करवा माँ आवे छे ज्यारे फ्लाइबेक नी अंदर दरेक कार्य घटक नी शरुवात अने अन्ते स्टोप ओच ने अन्नुक्रम में चालू अने बंद करवा माँ आवे छे कार्य घटक नो समय तेना अंतीम अने प्रत्थम रिडिंग ना तफावत्थी मिडवा माँ आवे छे जे समय मापवा मा आवे एकेक अलिमेंट नोई कही रीते मापवा मा आवे तो के जे काई पेलू कार्य घटक होई मानो के वर्क अलिमेंट वन तो एनो अन्तीम समय अने जे प्रत्थम रिडिंग होई मतलब एनी पेला अनू आ बंदने नो तफावत लई अने चे कार्य घट सुन्य रिडिंग थी मापबा मा आउतो होई स्टोपवर्च रिडिंग कार्या घटक नो समय आपे चे एकला आई या कैने डिफ्रेंस करवानी कैलकुलेशन करवानी जरूर रेती नथी वर्क साइकल ना कूल समय मा भूल आउती नथी कोई कार्या घटक भूली जवायू होई तो तेनो समय आगड के पाछडना वर्क कार्या घटक मा उमेराई जाई छे परन्तु वर्क साइकल नो समय तो एनो एज रहे चे मतलब यह आख्याखा कामनू जे त्यारे आपने समय जोईतो होई टोटल टाइम तो यह अपने एक्यूरेट मड़े चे एमा कोई फेरफार थातो नथी पण वचेना एलिमेंट नो कोई नो समय जो अपने नोंधवानो रही गयो होई तो यह एनी अंदर भूल चुक होई शके कोई त्यार पची फ्लाइबेक निवाद करिये कोई एक कार्ये घटक नो समय नोधवानो रही जाए अथवा कोई भूल थाए तो वरक साइकल ना समय मा भूल थावानी शक्यता छे किमके आपने अलग-अलग एलिमेट ने जारे मापिये छी है तो कोई एक एलिमेट नो सम्माई मा भूल आवी है तो रेकोर्ड करवानू रही गईू लखवानू रही गईू तो आख्या खोजे वर्क साइकल छे है तो एनी अंदर पन भूल आववानी शक्यता छे कम्यूलेटिव टाइमिंग वदू चोकस छे आ टाइमिंग नी चोकस ता ओची छे मतलब फ्लाइबेक छे यानी चोकस ता ओची छे क्या रहे जारे आपने आखी साइकल नी वाद करता होई त्यारे सेपरेट वाद करता होई त्यारे नई कूल समय मा भूल थवानी शक्यता नथी एटले कामदारोंने वदू विश्वास रहा छे जारे फ्लाइबेक नी अंदर कामदारोंने कूल साइकल मा भूल रहवानी संका रहे छे कूशल व्यक्ती नाना कारिया घटकोना समय पन सरोड ताथी मापी शके छे नाना कारिया घटकोना समय मापवा मा मुश्केली पड़े छे एलल आपना आगड वाद करिये प्रमाणे के जो मूँर ही ज्या वर्क साइकल छे एनक एक्यूरेट मेजर्मेंट छे आपने कंउलेटिव टाइमिंग माझ मढशे अन्य जो आपने व्र्क ELEMENT नो सेपरेट एक्यूरे टाइमिंग जोतू होई आपने फ्लाइबेक टाइमिंग छे यानों यूज करवानों रह से ओके फ्रेंड्स थैंक यू